जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। पिछले कुछ दिनों से लैंड जिहाद की बातें काफ़ी ज़्यादा चल रही हैं। भाई उत्तराखंड में जो Demographic change आ रहा है उसको लेकर भी चर्चाएं तेज़ होती जा रही हैं। दरअसल उत्तराखंड में कई सारी ऐसी बातें निकलकर सामने आई हैं जिसमें कि अवैध रूप से बनाए गए मस्जिदों के बारे में बहुत सारी बातें हो रही हैं, कई सारे आर्टिकल्स निकल कर सामने आ रहे हैं और इसको लेकर अब सरकार के सामने कई लोग सवाल खड़े कर रहे हैं कि भाई आखिर ये चल क्या रहा है कि देवभूमि उत्तराखंड में ये सब चीज़ें निकल कर सामने आ रही हैं और इसके बारे में क्या कदम उठाए जा रहे हैं, पब्लिक ये भी पूछ रही है कि भाई आखिर इस Demographic change से कैसे निपटा जाना चाहिए और कौन लोग हैं जो ये अवैध अतिक्रमण करके अपने क्षेत्र को बढ़ाते जा रहे हैं। क्या ये एक मैं वो जो एक्सपेंशन की हम जो नीति कहते हैं जो पुराने समय में होती थी कि जो आक्रमण करता होते थे वो भारत में इसीलिए आक्रमण करते थे कि वो अपने लूट के ले जा सकें वहाँ के धन दौलत को भारत की, या फिर वहाँ पर अपना कब्जा कर सकें, जो कि कई शासकों ने किया भी। तो ऐसे में इसको भी एक एक्सपेंशन की नीति को देखते हुए ही समझा जा रहा है और जो ये चीज़ें चल रही हैं उसके ऊपर सोशल मीडिया के होने के कारण लोग व्यापक तौर पर आवाज़ भी उठा रहे हैं। उत्तराखंड के कई क्षेत्रों में मुस्लिमों की बढ़ती जनसंख्या ने सुरक्षा एजेंसियों की चिंता बढ़ा दी है। सुरक्षा विशेषज्ञ भी मानते हैं कि नेपाल की सीमा से सटे क्षेत्रों में हो रहे ये बदलाव सामान्य नहीं है। इसी कंडीशन के मद्देनजर सुरक्षा एजेंसी ने साल की शुरुआत में गृह मंत्रालय को एक रिपोर्ट दी थी। रिपोर्ट में बताया गया था कि कौन से इलाके संवेदनशील हैं और कौन से अति संवेदनशील हैं। हैरानी की बात यह है कि जिन जिलों के नाम रिपोर्ट में दिए गए हैं वहाँ हुआ Demographic change कोई हाल फिलहाल का नहीं, बल्कि साल 2011 में हुए जातिगत जनगणना में वहाँ मजहब विशेष की आबादी में ढाई गुना वृद्धि दर्ज की गई थी। सुरक्षा एजेंसी द्वारा गृह मंत्रालय को दी गई रिपोर्ट में कुमाऊं के तीन क्षेत्रों को संवेदनशील करार दिया गया है। ये क्षेत्र ऊधम सिंह नगर, चंपावत व पिथौरागढ़ हैं। इनमें पिथौरागढ़ के दो कस्बे धारचूला व जौलजीवी को अति संवेदनशील श्रेणी में रखा गया था। उत्तराखंड के सीमावर्ती इलाकों के अलावा उत्तर प्रदेश में भी कई क्षेत्रों को लेकर अलर्ट जारी हुआ था। इसका कारण था कि पिछले दो साल के अंदर बहराइच बस्ती और गोरखपुर मंडल से लगी नेपाल सीमा पर वहां 400 से ज़्यादा मजहबी शिक्षण संस्थान और मजहबी स्थल खुले, जिसकी जानकारी सुरक्षा एजेंसियों ने अपनी रिपोर्ट में दी थी। डीआईजी डॉक्टर नीलेश आनंद भरणे ने इस संबंध में बताया कि Demographic change को लेकर सीमावर्ती जिलों में भी चेतावनी जारी की गई है। खुफिया एजेंसियां सभी बिंदुओं की जांच कर रही हैं। पड़ताल के बाद पता चलेगा कि संख्या में बढ़ोतरी इतनी तेजी से आखिर क्यों हो रही है। दैनिक जागरण की एक रिपोर्ट के अनुसार सुरक्षा एजेंसियों ने अपनी रिपोर्ट में बांग्लादेश, बिहार, नेपाल, उत्तर प्रदेश, हरियाणा और पंजाब के सेंटर में सुनियोजित तरीके से मजहब विशेष की ओर से गलियारा तैयार करने की भी जानकारी दी थी। पाकिस्तान को इस गलियारे से जोड़ने की आशंका जाहिर की गई थी। इसमें बीते दस सालों में शरणार्थियों के नाम पर बड़ी आबादी इस गलियारे में शिफ्ट करी गई है। सुरक्षा एजेंसियों का दावा है कि पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी नेपाल के रास्ते भारत में सक्रिय है और इस संबंध में पहले भी चेतावनी जारी करी गई थी। कथित तौर पर योजना के तहत मजहब विशेष के शिक्षण संस्थानों को उन्हीं एरियाज़ में ज़्यादातर खोला जा रहा है जो युद्ध नीति लिहाज से अहम है। इसी सूची में उत्तराखंड के पिथौरागढ़, ऊधम सिंह नगर और चंपावत भी आते हैं और उत्तर प्रदेश के गोरखपुर व बस्ती मंडल को भी इसी खातिर चुना गया है। उल्लेखनीय है कि उत्तराखंड के सीमावर्ती इलाकों में मुस्लिम आबादी के बढ़ने का विषय काफ़ी दिनों से चर्चा में है। इस बाबत सरकारी खुफिया एजेंसियों को भी सतर्क किया गया है। कल खबर आई थी कि ऐसा बदलाव नैनीताल में भी देखने को आया है। खतरे की बात तो यह है कि वहाँ सीआरएसटी स्कूल के पीछे ऊपरी पहाड़ी मतलब बारह पत्थर समेत अन्य संवेदनशील व प्रतिबंधित क्षेत्रों में पहले कच्चा मकान बनाया गया और फिर रातों रात पक्का मकान अवैध निर्माण कर लिया गया। इसके अलावा कई जगह अवैध कब्जे की भी शिकायतें मिली हैं। इसी मामले में उत्तराखंड ने उत्तराखंड में भाजपा के पूर्व प्रदेश महामंत्री गजराज सिंह बिष्ट ने कहा था कि ये मुस्लिम शुरुआत में आपके पैर पकड़ने आएंगे, फिर आपसे हाथ जोड़ेंगे और विनती करेंगे, लेकिन जब यही एक से दस हो जाते हैं तो आप इनकी गली में घुस भी नहीं सकते। अब ये जो Demographic change है ये दरअसल काफ़ी ज़्यादा चिंता का विषय बनता जा रहा है, क्योंकि अगर हम शरणार्थियों की बात करें तो उनके लिए सरकार एक जगह स्पेसिफिक करती है और अगर वहाँ से अलग हटके मतलब जो भी सरकारी एजेंसियों की Report में कहा जा रहा है अगर उसमें थोड़ी बहुत भी सच्चाई है तो ये वाकई में काफ़ी ज़्यादा चौंकाने वाली बात है और इसकी तरफ ध्यान भी देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इस तरह के Demographic चेंजेस के कारण कई सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनकी की तरफ आपकी नज़र जाने लगती है। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।